यूपी में कोरोना मरीजों की संख्या और बढ़ी है, यानी इजाफा हुआ है। uttar pradesh में अब उनचास लोग कोरोना से संक्रमित हुए हैं, चार अन्य लोग हुई है। केजीएमयू जांच रिपोर्ट में कोरोना पॉजिटिव मिला है। नोएडा की 33 साल की महिला को कोरोना हुआ है। नोएडा की चौवन साल की महिला को कोरोना हुआ है। 33 और 34 नोएडा में भर्ती युवक को कोरोना संक्रमित मिला है। तीनों नोएडा के अस्पताल में भर्ती हुए थे। यूएस से लौटे आगरा निवासी को कोरोना हुआ है, पॉजिटिव केस पाया गया है। 20 मार्च को यूएस से लौटे युवक को कोरोना हुआ है। 20 मार्च को यूएस से लौटे युवक को कोरोना हुआ है। नोएडा के तीनों लोगों की ट्रेवल हिस्ट्री नहीं है। कोरोना संक्रमित के संपर्क में आए थे। देखिए, इसी के तहत देश में लॉकडाउन किया गया है। अभी जो तीन नए लोग आए हैं, इन ये इनकी कोई ट्रेवल हिस्ट्री नहीं है, विदेश नहीं गए थे, संपर्क में आए थे। जो विदेश से आए थे उनके संपर्क में आए थे। और बड़ी हैरान कर देने वाली बात यह है कि उनको कोरोना नहीं हुआ, लेकिन इन लोगों को हो गया। यानी कुछ लोग करियर का भी काम कर रहे हैं, इन्हीं सावधान रहना है। और यही एक वजह लॉकडाउन किया गया है और आपको बड़ी जिम्मेदारी के साथ इस लॉकडाउन का पालन करना होगा। अगर आप बाहर निकल रहे हैं तो जो एहतियात बरतना है वो बरतिए, जैसे कि आपको मास्क लगाना होगा, जैसे कि आपको एक से दो मीटर की डिस्टेंस दूरी पर रहना होगा। इन सारी चीजों को आपको फॉलो करना होगा। तो कुल संख्या जो हो गई है वो 735 हो गई है। देश में कोरोना से 20 लोगों की अब तक मौतें हो गई हैं, जो हमारे पास आंकड़ा है। और uttar pradesh में यह आंकड़ा बढ़कर उनचास हुआ है। यूपी में अब उनचास लोग संक्रमित हुए हैं। देश में कोरोना मरीजों की संख्या 735 हुई है। ये फिगर लगातार बढ़ रहा है लॉकडाउन के बावजूद। लॉकडाउन इसीलिए किया गया है कि ये ग्राफ गिरे, अभी तत्कालिक रिजल्ट इसका नहीं दिखेगा। जब तक हम दो हफ्ते नहीं जाते इस लॉकडाउन में, तब तक इसका असर नहीं दिखेगा। अगर लॉकडाउन ना हुआ होता तो अंदाजा लगाइए कि ये कितनी भयावह स्थिति ले लेता। लेकिन आंकड़े में बहुत हद तक गिरावट देखी गई है।
और इस वक्त हमारे साथ तीन संवाददाता जुड़े हुए हैं। दिल्ली से आवेश उस्मानी जुड़े हुए हैं, लखनऊ से हमारे साथ अभिषेक पांडे जुड़े हुए हैं और इसी के साथ सीमा नकवी। अभिषेक, मैं आपका रुख करूंगा। uttar pradesh में ओवरऑल कितनी संख्या हो गई और बताया जा रहा है कि जो तीन नए केसेस सामने आए हैं उनकी कोई ट्रेवल हिस्ट्री नहीं है, यानी वो कहीं गए नहीं बल्कि किसी से प्रभावित होकर संक्रमित हुए हैं।
और ये ज्यादातर इसमें से वो लोग हैं जो किसी के कांटेक्ट में आने की वजह से संक्रमित हुए हैं, यानी ट्रेवल हिस्ट्री और जो लगातार जो इससे पहले के केसेस थे उसमें ट्रेवल हिस्ट्री का ज्यादातर मामला सामने आया था, लेकिन इस दौरान पिछले एक हफ्ते से जो मामले सामने आ रहे हैं ये कांटेक्ट हिस्ट्री इनकी है, जो किसी न किसी के संपर्क में आए हैं और संक्रमित हुए हैं। हालांकि अब ये, ये जो नंबर्स हैं ये स्टेगनेंट हुए हैं, थोड़ा सा स्थिर हुए हैं, क्योंकि कम्युनिटी स्प्रेड नहीं हो रहा है। जो भी संक्रमित हैं वो अपने घरों के अंदर हैं और अगले दो हफ्ते में जो ये इंक्यूबेशन पीरियड है इस वायरस का, ये स्थापित होगा, ये पता चलेगा कितने लोग हैं जो अपने घरों में हैं, क्योंकि धीरे-धीरे उनके सिम्टम सामने आएंगे, धीरे-धीरे ऐसे मरीज सामने आएंगे जो इससे संक्रमित हैं। तो ये आंकड़ा बढ़ रहा है, लेकिन जो रफ्तार होनी चाहिए थी वो असर दिख रहा है। लोग सड़कों पे नहीं है, लोग अपने घरों में हैं और ज्यादातर लोग जो, जो संक्रमित हुए भी हैं या, या, या जो नए केसेस भी आ रहे हैं वो घरों से ही रिपोर्ट किए जा रहे हैं, वो, वो बाहर नहीं है, उनकी कोई हिस्ट्री नहीं सामने आ रही है।
हम्म। अच्छा सीमाब, ओवर तो uttar pradesh में कितने ऐसे मरीज हैं जो कोरोना पॉजिटिव थे, अब नेगेटिव हो गए, यानी वो ठीक हो रहे हैं?
देखिए, बड़ी संख्या में लोगों का ठीक होना भी शुरू हो गया है, क्योंकि जिस तरह से कोरोना तो सरकार ने ये लॉकडाउन का कदम उठाया है और लोग अपने-अपने घरों में पूरी तरह से रह रहे हैं। हालांकि जिस तरह से जो है वो ये सारे मामले सामने आ रहे हैं, अब अपने-अपने घरों से ही पूरे मामले सामने आएंगे। लॉकडाउन के चलते ये संक्रमण फैलने का खतरा पूरी तरह से खत्म हो गया है, क्योंकि लोग घरों में रहेंगे और ज्यादा से ज्यादा अपने इलाकों में रहेंगे, तो वहीं तक ये महदूद रहेगा, वहीं तक ये सीमित रहेगा और दूसरे शहरों तक, दूसरे मोहल्लों तक इसके संक्रमण के पहुंचने का खतरा कम हो गया है। हालांकि ये भी देखा जा रहा है कि लखनऊ सहित तमाम जगहें ऐसी हैं कि जहां लोग सड़कों पर नहीं निकल रहे हैं, लेकिन जो उनकी गलियां हैं, उनके मोहल्ले हैं, अपने घरों से निकलकर वहां पर पर लोग तफरी कर रहे हैं, वहां पे लोग एक दूसरे से मिलने का सिलसिला जारी रखे हुए हैं और सक्रिय नहीं है या ये कहा जाए कि सीरियस नहीं है। तो ऐसी सूरत में अभी और सख्ती की ज़रूरत है, गलियों तक जाने की ज़रूरत है पुलिस के जवानों को, ताकि लोग जो यहाँ वहाँ जो है घूम रहे हैं या गलियों के अंदर बड़ी संख्या में जमा हो रहे हैं उनको भी रोका जा सके। तो राहुल, आपको बताएं कि लखनऊ में या uttar pradesh में जो मरीजों को संख्या मिली है उसमें कहीं ना कहीं उसमें कमी भी आई है, लोग ठीक होकर भी जा रहे हैं, बड़ी संख्या में लोग ठीक भी हो रहे हैं और जो लोगों के संक्रमण का खतरा पाए हैं उनका इलाज भी चल रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि uttar pradesh में अभी तक जो भी coronavirus के मरीज पाए गए हैं उसमें से एक भी मौत नहीं हुई है अभी तक। लोगों का इलाज चल रहा है, छह जगह पर टेस्टिंग सेंटर खोल दिए गए हैं, चाहे वो सैफई हो, केजीएमयू हो, उसके अलावा पीजीआई हो और कमांड हॉस्पिटल हो सेना का लखनऊ का, तो इन जगहों पर लैब में टेस्ट भी किए जा रहे हैं सैंपल की किसी को कोरोना है या नहीं है, तो बड़ी संख्या में एक ये काम सरकार की तरफ से किया जा रहा है।
बिल्कुल।
अब ऐसी सूरत मिलती है कि उसको अपने अपने घरों में रहना चाहिए और इसको सीरियस लेने की जरूरत है।
ये बहुत अहम बात आप सीमा आप कह रहे हैं कि अब जिम्मेदारी जनता की बहुत बढ़ जाती है।
राहुल।
आवेश, दिल्ली की क्या स्थिति है ओवरऑल अगर बात करें, यहां पर केसेस बहुत बढ़े हुए हैं या मरीज ठीक हो रहे हैं, पूरी रिपोर्ट आप बताइए दिल्ली की।
जी बिल्कुल, दिल्ली में भी अब मामले जो हैं वो धीरे धीरे सामने आने लगे हैं। जैसे एक मौजपुर में डॉक्टर को जब से कोरोना की पुष्टि हुई, उनकी बेटी और पत्नी को भी हुई थी, उसके बाद से 800 लोगों को होम क्वारंटाइन जो है वो किया गया है, क्योंकि एक विदेशी, उसके बाद से डॉक्टर का भी पॉजिटिव जो है वो कोरोना टेस्ट पाया गया। उसके बाद से 800 लोगों को जो है क्वारंटाइन किया गया। इसके अलावा हमारे कैमरामैन शारदा में रहते हैं, बता उनको आज सुबह में कॉल है, उन्होंने बताया कि उनके घर के बगल में पड़ोस में एक व्यक्ति जो है ऑस्ट्रेलिया से आया था और उसको कल देर शाम में कि उनका कोरोना टेस्ट जो है से लक्षण पाए गए हैं उनके अंदर, तो उस इलाकों को भी अब पूरा क्वारंटाइन किया गया है। इसके अलावा शाहीन बाग में गली नंबर तीन है, वहाँ पे भी एक केस आया है, बताया जा रहा है कि उनका भी कोरोना टेस्ट जो है पॉजिटिव पाया गया और पूरी कॉलोनी को जो है जो लॉकडाउन कर दिया गया। लॉकडाउन किया गया है इलाकों को, सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि राज्य को लॉकडाउन किया गया, मगर सबसे बड़े लॉकडाउन की जो प्रॉब्लम आ रही है वो ये है कि गलियां लॉकडाउन नहीं हो पा रही हैं जहां पे सबसे ज़्यादा फैलने की जरूरत है। अगर किसी की ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, मान भी लेते हैं, हो सकता है जैसे आज केस आया कि जो यूपी में कि जो लोग कहीं ट्रैवल, अब इस तरह के संक्रमण की जो है रोकथाम के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि लोग अपनी गलियों को लॉकडाउन खुद कर दें, अपनी बिल्डिंग के गेट बंद कर दें, गेट के बाहर ना निकलें।
बिल्कुल। बिल्कुल
अगर निकलना हो तो बेहद ज़रूरी अगर हो, अगर आपके घर में दूध खत्म हो जाता है तो आप काली, मैं लोगों से ही कहूँगा। और जहाँ तक सब्जी की बात है तो अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तभी आप घर से निकलें, वरना घर में ना निकलें, क्योंकि अब जो ज़रूरत है लॉकडाउन की, वो राज्यों की सीमा सरकार ने लॉकडाउन कर दिया, लोग एक राज्य से दूसरे राज्य नहीं आ सकते, संक्रमण रोकने का पहला तरीका अपनाया। दूसरा जो हाईवे हैं उनको रोक दिया, मार्केट बंद कर दी, मगर अब सबसे बड़ा लॉकडाउन जो होना है जनता को खुद करना है और अपने घर में लॉकडाउन होना है, घर की गलियों को लॉकडाउन करना है, ये सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात है, वरना अब ये संक्रमण जो है वो थर्ड स्टेज की तरफ हो सकता है बढ़ जाए, क्योंकि बिना जो उनके पास कोरोना, जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री विदेश की नहीं है, वो जब संक्रमण में आने लगे हैं, तो इसलिए हमें सबसे ज़्यादा पहल उठानी पड़ेगी, सरकार का साथ देना होगा और खुद को घर के अंदर लॉकडाउन कर लेना होगा।
बहुत अहम बात बता रहे हैं। हम्म।
अभी तक भारत में 724 से ज़्यादा मामले आ चुके हैं, मगर 60 लोग जो हैं वो कोरोना से ठीक भी हुए हैं।
बिल्कुल सरकार का साथ देना होगा। आवेश बिल्कुल ठीक बात कह रहे हैं, अभिषेक ने भी ठीक बात बताई है और सीमा नकवी ने भी।
ये सबसे बड़ी खबर की बात, खुशखबरी की बात है।
आप तीनों संवाददाताओं का बहुत बहुत धन्यवाद। आप निश्चित तौर पर आप लोग भी बहुत मेहनत कर रहे हैं, आप लोग अपना ख्याल रखिए, क्योंकि आप बाहर निकले हुए हैं रिपोर्टिंग के लिए, चाहे सीमाब हो, चाहे अभिषेक हो, चाहे आवेश हो, आप लोगों को भी अपना बहुत ख्याल रखना है। तो यूपी में अब तक कुल उनचास लोग संक्रमित हुए हैं। लखनऊ में समाज के दुश्मन कौन है? समाज के दुश्मन वही है जो बाहर निकल रहे हैं। हजारों की भीड़, खतरा भारी है। ऐसे ही रहा तो कैसे कोरोना से जीतेंगे? आवेश देखिए बिल्कुल ठीक कह रहे थे कि अगर आपके पास दूध नहीं है तो काली चाय कुछ दिन पी लीजिए, कुछ हो जाएगा क्या? प्रशासन जानबूझकर ढिलाई कर रही है, प्रशासन सामान की सप्लाई नहीं कर पा रहा है, स्वाभाविक है। अब देखिए कौन सी सोशल डिस्टेंसिंग है। देखिए जो तीन नए मामले नोएडा के आए हैं, इनकी कोई ट्रेवल हिस्ट्री नहीं है, यानी आप समझ रहे हैं ना जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं, डरा नहीं रहा हूं।